दोस्तों, अगर आप ऑनलाइन IDBI bank में अपना एक बैंक अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस प्रकार से IDBI bank में अपना एक सेविंग अकाउंट ऑनलाइन ओपन कर सकती हो। इस अकाउंट का आप फुल KYC भी कंप्लीट कर सकते हो वीडियो के थ्रू, और अकाउंट जैसे आप ओपन करते हो इंस्टेंटली अपना अकाउंट डिटेल्स आपको दिखने के लिए मिल जाएगा। और जो आपका एटीएम कार्ड और चेकबुक होता है वो विद इन टेन डे के अंदर आपके घर में सेंड किया जाता है। तो अकाउंट किस तरह से ओपन करेंगे, इसका KYC किस तरह से कंप्लीट करना है, चलिए मैं आपको डिटेल्स में बता देता हूँ। सो दोस्तों, अकाउंट ओपन करने के लिए आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में IDBI bank का ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा। जैसे आप उस लिंक पे क्लिक करोगे आप इस साइट पे आ जाओगे। इस साइट पे आने के बाद यहाँ पर आपको अकाउंट्स का सेक्शन दिखने के लिए मिलेगा, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद सेविंग अकाउंट सेक्शन पे आने के बाद यहाँ पर आपको मैं जो आपको अकाउंट दिखाने वाला हूँ वो दिखाने वाला हूँ। यहाँ पर देख सकते हो saving account using video KYC वाला, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप saving account using video KYC वाला ऑप्शन पे क्लिक करते हो, यहाँ पर आपको saving account using video KYC का ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो वीडियो अकाउंट ओपनिंग, मतलब वीडियो के थ्रू ये अकाउंट ओपन होगा, जो आपको वीडियो KYC करना पड़ेगा। साथ में यहाँ पर आपको ओवरऑल इस अकाउंट के बारे में बताया गया है कि यहाँ पर आपको क्या क्या बेनिफिट मिलने वाला है, जैसे कि मैं आपको पहले से बता चुका हूँ। और यहाँ पर आपको और भी डिटेल्स यहाँ पर आपको दिखने के लिए मिल जाता है। सो अकाउंट ओपन करने के लिए यहाँ पर आपको वीडियो KYC लिंक वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप वीडियो KYC लिंक वाला ऑप्शन पे क्लिक करते हो, ये ऑनबोर्डिंग का यहाँ पर वेबसाइट पे रिडायरेक्ट करेगा भी KYC वाला वेबसाइट पे IDBI bank का। तो यहाँ पर आपको कुछ टाइम वेट करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर लिख के आ जाएगा welcome to IDBI bank saving account opening through video KYC। तो यहाँ पर आपको कुछ डिक्लेरेशन देना होगा, उसके लिए यहाँ पर आपको टिक करना होगा। ये जो आप देख सकते हो I confirm वाला, ये सभी को आपको टिक करना है, तभी आप यहाँ पर अकाउंट ओपन कर सकते हो। तो सभी को टिक करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे कंटिन्यू का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, तो यहाँ पर आपको कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक करते हो, लेट्स गेट स्टार्टेड का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पर आपको अपना टाइटल सिलेक्ट करना है, जो भी आपका टाइटल है मिस्टर या फिर मिसेस, वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपका जो एप्लीकेंट का फर्स्ट नेम होता है, मतलब आप अगर अकाउंट ओपन कर रहे हो तो यहाँ पर अपना फर्स्ट नेम एंटर कर देना है। उसके बाद अगर आपका मिडिल नेम आता है तो आप मिडिल नेम एंटर कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर अपना लास्ट नेम एंटर करना है। और जो आप मोबाइल नंबर इसी IDBI bank के अंदर लिंक कराना चाहते हो, उसी मोबाइल नंबर को यहाँ पर आपको एंटर करना है। और डिटेल्स को एंटर करने के बाद यहाँ पर आपको टिक करना होगा। इंस्टेंट अकाउंट ओपन करने के लिए यहाँ पर आपको टिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे आना होगा। थोड़ा सा नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखने के लिए मिलेगा कंटिन्यू का, तो यहाँ पर आपको कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देते हो, आपका जो मोबाइल नंबर को वेरिफिकेशन करने के लिए अभी आपने जो मोबाइल नंबर एंटर किए थे उसमें एक ओटीपी जाएगा, उसी ओटीपी को यहाँ पर एंटर करना है और ओटीपी एंटर करके आपको वैलिडेट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
जैसे आप ओटीपी एंटर करके वैलिडेट वाला ऑप्शन पे क्लिक करते हो, ओटीपी वेरिफिकेशन सक्सेसफुल लिख के आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको और कंटिन्यू का ऑप्शन दिखने के लिए मिलेगा, तो यहाँ पर भी आपको कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप दोस्तों कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक करते हो, यहाँ पर अपना ईमेल आईडी को एंटर करने के लिए बताया जाएगा। जो भी आप ईमेल आईडी पर्सनल यूज के लिए इस्तेमाल करते हो उसी ईमेल आईडी को यहाँ पर आपको एंटर कर देना है। ईमेल आईडी को एंटर करने के बाद आपको कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक करते हो, आपका ईमेल आईडी पे भी एक यहाँ पर ओटीपी सेंड किया जाएगा। उसी ओटीपी को यहाँ पर एंटर करना है। ओटीपी को एंटर करके वैलिडेट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप ओटीपी एंटर करके वैलिडेट करेंगे, ओटीपी वेरिफिकेशन सक्सेसफुल लिख के आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर भी आपको कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देते हो, यहाँ पर आपको आप बताया जाएगा कि जो आप अकाउंट ओपन करेंगे वो आप वीडियो के थ्रू KYC कंप्लीट कर सकते हो। उसके लिए यहाँ पर आपको आपके पास इंटरनेट कनेक्शन अच्छा होना चाहिए, साथ में आपके पास आधार नंबर और ओरिजिनल पैन कार्ड होना चाहिए और आपको ब्लैंक व्हाइट शीट मतलब ब्लैंक व्हाइट पेपर पे आपको एक ब्लू या फिर ब्लैक पेन से साइन करके दिखाना पड़ेगा, वो भी आपके पास होना चाहिए। तो इन सारी चीज़ों को रेडी करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको पान कार्ड डिटेल्स देना होगा। उसके लिए यहाँ पर अपना पान कार्ड का नंबर एंटर कर देना है। पान कार्ड नंबर एंटर करने के बाद नीचे यहाँ पर आपको वैलिडेट का ऑप्शन दिखने के लिए मिल जाएगा। आपको वैलिडेट पान वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप वैलिडेट पैन वाला ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे, यहाँ पर आपको click to click to continue का ऑप्शन दिखने के लिए मिल जाएगा और आपका पान कार्ड वैलिडेट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद पैन कार्ड में जो आपका नेम होता है वो यहाँ पर आपको दिखने के लिए मिल जाएगा, इसको आपको देख लेना है। उसके बाद आपका ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर को कंफर्म कर लेना है। उसके बाद आपको नीचे कंटिन्यू का ऑप्शन दिखने के लिए मिल जाएगा, तो यहाँ पर भी आपको कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक करते हो, यहाँ पर आप अपना आधार नंबर को एंटर करने के लिए बताया जाएगा। जो भी आपका आधार नंबर है वो यहाँ पर आपको एंटर करना है। आधार नंबर एंटर करने के बाद नीचे यहाँ पर आपको वैलिडेट आधार का ऑप्शन दिखने के लिए मिलेगा, तो यहाँ पर आपको आधार नंबर एंटर करके आधार नंबर को वैलिडेट कर लेना है। जैसे आप वैलिडेट आधार वाला ऑप्शन पे क्लिक करते हो, ये जो आपका आधार नंबर है उसको ये वैलिडेट करेगा। आधार नंबर वैलिडेट हो जाने के बाद क्लिक टू कंटिन्यू का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, तो यहाँ पर आपको कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप आधार नंबर वैलिडेट करके कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक करते हो, आपका जो आधार में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उसमें एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। उसी ओटीपी को यहाँ पर एंटर करना है। ओटीपी एंटर करके नीचे आपको वैलिडेट का ऑप्शन दिखने के लिए मिलेगा, तो यहाँ पर भी आपको वैलिडेट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
जैसे आप ओटीपी वैलिडेट करेंगे, यहाँ पर भी ओटीपी वेरिफिकेशन सक्सेसफुल लिख के आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप आधार ओटीपी वैलिडेट करके कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक करोगे, यहाँ पर आप अपना जो पर्सनल डिटेल्स एंटर करना होता है उसके लिए यहाँ पर जो भी आपका फादर नेम है वो यहाँ पर आपको एंटर करना है। फादर नेम एंटर करने के बाद यहाँ पर अपना मदर नेम एंटर करना है। मदर नेम एंटर करने के बाद मदर का जो मीडियन नेम होता है, मीडियन नेम वो यहाँ पर आपको एंटर कर देना है। उसके बाद जो भी आपका आधार कार्ड में डेट ऑफ बर्थ होगा वो ऑटोमेटिक यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपका जो मैरिटल स्टेटस है वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है, मैरिड हो या फिर सिंगल हो। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना एजुकेशन को यहाँ पर सिलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको चार ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, ग्रेजुएशन एंड एबव, एसएससी, tenth और यहाँ पर आपको एसएससी का और भी यहाँ पर आपको टेंथ वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। तो आपका जो एजुकेशन लेवल है वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर अपना रिलीजन सिलेक्ट करना होगा, हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन, जो भी आपका रिलीजन है वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर अपना कैटेगरी को सिलेक्ट करना है, जनरल या फिर एसटी या फिर ओबीसी, वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलता है रेसिडेंट इंडिविजुअल। अगर आपके पास सी क्यू एस सी नंबर है तो आप यहाँ पर एंटर कर सकते हो, ये ऑप्शनल है, आप एंटर नहीं भी करोगे तब भी चल जाएगा। उसके बाद नीचे यहाँ पर आपको कंटिन्यू का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, तो यहाँ पर आपको कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर अपना एड्रेस देखने के लिए मिल जाएगा, जो भी आपका आधार में एड्रेस है उसको ये ले लेता है ऑटोमेटिक। तो यहाँ पर अपना एड्रेस को आपको कंफर्म कर लेना है। उसके बाद नीचे यहाँ पर आपको बताया जाएगा दिस इज मी वाला ऑप्शन पे दो ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। जो भी आपका आधार में एड्रेस है, क्या आपका मेलिंग एड्रेस है, क्या आपका परमानेंट एड्रेस है, अगर दोनों सेम है तो इसको आपको टिक करना है। उसके बाद आपको डिटेल्स एंटर करने के लिए नहीं पड़ेगा। जैसे कि अगर आपका करंट एड्रेस और आपका जो आधार में एड्रेस है दोनों अगर सेम है तो इसको आपको ऐसे रहने देना है, दोनों सेम नहीं है तो इसको आपको ऑन करना होगा और डिटेल्स को यहाँ पर फिलअप करने के लिए ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा। मेरे केस में जो मेरा करंट एड्रेस है और आधार में एड्रेस है दोनों सेम ही एड्रेस है, तो इसको मैं ऑफ कर दूंगा। ऑफ करने के बाद यहाँ पर आपको एड्रेस फिलअप करने के लिए नहीं आएगा। तो जो भी आपका मेलिंग एड्रेस है ना उसको आपको यहाँ पर टिक कर देना है, अगर आपका एड्रेस मेलिंग एड्रेस है तो। उसके बाद यहाँ पर अपना परमानेंट एड्रेस को भी टिक करना है और यहाँ पर आपको नीचे कंटिन्यू वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, तो यहाँ पर भी आपको कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर अपना एम्प्लॉयमेंट डिटेल्स देना होता है। सबसे पहले तो जो भी आपका ऑक्यूपेशन टाइप है वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है कि आपका ऑक्यूपेशन क्या है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो हाउस वाइफ, अदर प्रोफेशनल, और भी यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, जैसे कि स्टूडेंट। इनमें से जो भी आपका ऑक्यूपेशन टाइप हो उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर अपना एम्प्लॉयर नेम एंटर कर देना है। अगर आप सर्विस करते हो तो आपका जो एम्प्लॉयर नेम है वो यहाँ पर आपको एंटर करना होगा, नहीं तो ये आपको अपना नेम एंटर कर देना है, चल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना सोर्स ऑफ इनकम सिलेक्ट करना होगा कि आपका जो इनकम आता है वो कौन से सोर्स से आता है वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना होता है, जैसे कि एग्रीकल्चर, बिजनेस, इन्वेस्टमेंट, अदर्स वाला ऑप्शन या फिर सैलरी से आता है वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है।
उसके बाद जो भी आपका ग्रॉस मंथली इनकम हो जाता है वो यहाँ पर आपको टाइप कर देना है। जैसे आप यहाँ पर टाइप करेंगे ऑटोमेटिक यहाँ पर नीचे यहाँ पर आपको एनुअल जो आपका होता है, जो आपका अकाउंट के थ्रू कितना आपका बैलेंस क्रेडिट हो सकता है वो यहाँ पर आपको बताया जाएगा, उसको आपको देख लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे कंटिन्यू का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, यहाँ पर आपको कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक करते हो यहाँ पर आपको बताया जाएगा नॉमिनेशन के नाम से क्या आप इस अकाउंट के अंदर नॉमिनी ऐड करना चाहते हो। अगर आप नॉमिनी ऐड करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको यस वाला ऑप्शन को रहने देना है। अगर आप नॉमिनी ऐड नहीं करना चाहते हो, आप बाद में नॉमिनी ऐड करना चाहते हो तो इसके लिए यहाँ पर आपको नो वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, आप नो वाला ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हो। जैसे कि मैं नॉमिनी यहाँ पर बाद में ऐड करने वाला हूँ, इसीलिए मैं नो वाला ऑप्शन को क्लिक कर दूंगा। उसके बाद यहाँ पर आपको कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक करते हो यहाँ पर आपको अपना टैक्स रेसिडेंट डिटेल्स देना होगा। सबसे पहले तो आपका कंट्री ऑफ बर्थ सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर अपना स्टेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट करना है और स्टेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट करने के बाद प्लेस ऑफ बर्थ यहाँ पर आपको टाइप करना होगा और टाइप करने के बाद यहाँ पर आपको कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर अपना अकाउंट टाइप को सिलेक्ट करना होता है। देखो IDBI bank के अंदर बहुत सारी अकाउंट देखने के लिए मिल जाएगा। जो सेविंग अकाउंट होगा उसके अंदर यहाँ पर आपको बेसिकली यहाँ पर आपको फाइव अकाउंट देखने के लिए मिलता है। Saving account, women saving account, senior citizen saving account, high net worth saving account और यहाँ पर आपको यूथ सेविंग अकाउंट। अगर आपका एज 18 से 30 एज के अंदर है तो आप इस अकाउंट को ओपन कर लीजिए, यूथ सेविंग अकाउंट। अगर आपका एज ज़्यादा हो गया है तो आप इस सेविंग अकाउंट को जा सकते हो, ठीक है। मैं अभी फिलहाल जिसका अकाउंट ओपन कर रहा हूँ उसका थर्टी प्लस एज है, तो इसीलिए मैं यहाँ पर सेविंग अकाउंट को सिलेक्ट करूँगा। उसके बाद यहाँ पर आपको बता दिया जाएगा कि आप जो अकाउंट ओपन करेंगे उसमें आपको कितना बैलेंस मेंटेन करना होगा। जैसे कि किसी और अकाउंट को मैं अगर सिलेक्ट करता हूँ तो यहाँ पर जितना भी बैलेंस मेंटेन करना होता है उसी अकाउंट के अंदर वो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। जैसे कि मैंने सिलेक्ट किया यूथ सेविंग अकाउंट, तो यहाँ पर you are not eligible for this selected account type लिख के आ चुका है, क्योंकि जिसका मैं अकाउंट ओपन कर रहा हूँ उसका जो एज है थर्टी प्लस एज हो गया है, मतलब ठीक है वो एलिजिबल नहीं है। तो अगर आपका जो अठारह से थर्टी ईयर है तो इसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। जितना भी आपको मेंटेन करना होगा इसी अकाउंट के अंदर वो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। जैसे कि मैंने सेविंग अकाउंट सिलेक्ट किया तो मेरे केस में minimum balance require for saving account is लिख के फाइव थाउजेंड आ चुका है। मेरे को फाइव थाउजेंड मेंटेन करना होगा, उसको आपको देख लेना है। उसके बाद आपको कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर अपना ब्रांच को सिलेक्ट करना होगा। सबसे पहले तो आपका स्टेट सिलेक्ट करिएगा, स्टेट यहाँ पर आपको क्लिक करके टाइप कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपका सिटी आ जाएगा, जो भी आप स्टेट टाइप करोगे उसके अंदर कितना सिटी है वो यहाँ पर आपको लिस्ट बन के आ जाएगा। तो जो भी आपका सिटी है वो सिलेक्ट करना है। जैसे आप सिटी सिलेक्ट करेंगे यहाँ पर आपको सिटी के अंदर कितना ब्रांच है वो यहाँ पर आपको लिस्ट में दिखने के लिए मिल जाएगा ब्रांच नेम में। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जो भी आपका नज़दीकी जो ब्रांच है सिटी के अंदर जो ब्रांच आता है उसी ब्रांच को आपको सिलेक्ट कर लेना है और ब्रांच को, सिटी को और स्टेट को डालने के बाद आपको कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको चैनल सर्विसेज सिलेक्ट करना होगा कि आप इस अकाउंट के अंदर क्या क्या सर्विसेज लेना चाहते हो। जैसे कि यहाँ पर आपको फाइव स्टेप यहाँ पर आपको दिया गया है, यहाँ पर आपको फाइव सर्विसेज मिल जाएगा। सबसे पहले तो स्टेटमेंट ऑन ईमेल, मतलब जो ई स्टेटमेंट होता है क्या आप लेना चाहते हो, अगर लेना चाहते हो तो इसको आपको टिक करना है। उसके बाद इसी अकाउंट के अंदर चेकबुक लेना चाहते हो तो इसको भी आपको टिक करना है। अगर आपको इंटरनेट बैंकिंग और मोबाइल बैंकिंग चाहिए तो दोनों को टिक करना है। उसके बाद इसी अकाउंट के अंदर आपको एटीएम कार्ड चाहिए तो यहाँ पर आपको डेबिट कार्ड का ऑप्शन दिया गया है, इसको आपको टिक करना है। उसके बाद डेबिट कार्ड में आप कौन सा नेम रखना चाहते हो उसी नेम को यहाँ पर आपको फिलअप करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको वीडियो केवाईसी करने के लिए ऑप्शन आएगा, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो वीडियो केवाईसी ऑप्शन, और यहाँ पर आपको बताया गया है आप यहाँ पर आप वीडियो केवाईसी कर सकते हो ऑल वर्किंग डे में एक्सेप्ट संडे। और आपको यहाँ पर टाइमिंग भी बताया गया है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो ten A M to six P M यहाँ पर आपको बताया गया है। आप ten A M to six A M के बीच आप अपना वीडियो कॉल करके आप अपना केवाईसी कंप्लीट कर सकती हो। केवाईसी कंप्लीट करने के लिए दो ऑप्शन यहाँ पर आपको दिया गया है। आप चाहे तो इंस्टेंटली अभी आप अगर फ्री हो तो यहाँ पर आपको yes start my video KYC now वाला ऑप्शन पे क्लिक करके आप इंस्टेंटली वीडियो केवाईसी कंप्लीट कर सकते हो, या फिर अगर आप बाद में केवाईसी शेड्यूल करके करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको शेड्यूल it letter वाला ऑप्शन दिया गया है, आप बाद में भी टाइम सिलेक्ट करके केवाईसी कंप्लीट कर सकती हो। उससे पहले यहाँ पर आपको टर्म्स कंडीशन को एक्सेप्ट करना होगा, तो यहाँ पर आपको प्रीव्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है और जो भी आपका जो टर्म्स कंडीशन होता है उसको यहाँ पर आपको देख लेना है। आप देख सकते हो टर्म्स कंडीशन यहाँ पर आपको लिख के बताया गया है, आप चाहे तो पढ़ सकते हो। पढ़ने के बाद इसको आपको क्लोज करना है, क्लोज करके इसको आपको टिक करना होगा, टिक करके आपको कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे कि मैं अभी वीडियो केवाईसी करके नहीं दिखाने वाला हूँ और मैं आपको बाद में दिखाऊंगा, इसीलिए मैं आपको शेड्यूल करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको I want to schedule it later पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद आपको टर्म्स कंडीशन को एक्सेप्ट करना है और यहाँ पर आपको कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक करोगे यहाँ पर आपको डेट और टाइम सिलेक्ट करने के लिए आएगा। मैंने जो शेड्यूल किया था इसीलिए डेट और टाइम आया है। अगर आप वीडियो केवाईसी now वाला ऑप्शन पे क्लिक करके कंटिन्यू पे क्लिक करोगे तो एजेंट आपके साथ जुड़ जाएगा। तो मेरे केस में मैंने शेड्यूल कर रहा हूँ, इसीलिए यहाँ पर शेड्यूल का जो रिक्वेस्ट डेट है वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। कैलेंडर वाला ऑप्शन पे क्लिक करके जो भी आप डेट रखना चाहते हो वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद जो टाइमिंग होता है वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। जो भी आपका जो टाइमिंग है, जो भी टाइम आप फ्री रहते हो उसी टाइम से अगर करना चाहते हो केवाईसी तो उसको टाइम को सिलेक्ट करना है। टाइम को सिलेक्ट करके आपको कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक करोगे जो भी आपका डेट और टाइम होगा वीडियो केवाईसी करने के लिए वो यहाँ पर स्लॉट यहाँ पर आ जाएगा। कंफर्मेशन के लिए यहाँ पर आपको सबमिट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद your video KYC request has been submitted लिख के आ जाएगा और यहाँ पर आपको एक रेफरेंस नंबर दिखने के लिए मिलेगा।
आपको इसी रेफरेंस नंबर के जरिए वीडियो kyc करके अपना kyc को कंप्लीट करना है। उसके लिए यहाँ पर आपको बताया गया है our representative will be get in touch with you to schedule the appointment. मतलब जो आपने शेड्यूल किया था अपॉइंटमेंट, उसी टाइम पे जो भी रिप्रेजेंटेटिव होगा बैंकिंग का, जो IDBI bank का, वो आपको कॉल कर सकता है, एसएमएस के जरिए बोल सकता है या फिर ईमेल भी कर सकता है और आपके साथ बात करेगा। उसके बाद आपको अपना kyc start करना है। kyc किस तरह से स्टार्ट करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। ये जो आपको रेफरेंस नंबर मिला होगा, आपको इसी रेफरेंस नंबर के जरिए अपना स्टेटस ट्रैक करके आप अपना kyc complete कर सकते हो। जैसे आपका जो शेड्यूल टाइम आ जाएगा, जो भी रिप्रेजेंटेटिव होगा वो आपको एसएमएस के जरिए या फिर कॉल कर सकता है वीडियो कॉल करने के लिए। तो आपको क्या करना होगा, आपको अपना ओरिजिनल पैन कार्ड और आपके पास आधार नंबर और जो भी आपका व्हाइट ब्लैंक पेपर एक रख लेना है। ब्लू या फिर ब्लैक पेन आपके पास होना चाहिए क्योंकि आपको साइन करके दिखाना पड़ेगा। जैसे आपके साथ एजेंट कनेक्ट हो जाता है और आपका kyc complete हो जाता है, यहाँ पर आपको अपना जो एप्लीकेशन कंप्लीट वाला ऑप्शन पे अपना अकाउंट नंबर देखने के लिए मिल जाएगा। उसी अकाउंट नंबर के जरिए आप अपना बैलेंस को डिपॉजिट विड्रॉ कर सकते हो और जो भी आपका डेबिट कार्ड आपको मिलने वाला है और चेकबुक, वो आपको विद इन टेन डे के अंदर जैसे आपका kyc complete हो जाता है, आपके घर में जो भी आपका एटीएम कार्ड और चेकबुक होता है वो सेंड कर दिया जाएगा। सो दोस्तों, कुछ इस तरह से आप IDBI bank में अपना एक बैंक अकाउंट ऑनलाइन घर बैठे ओपन कर सकते हो।